आपको इसके लिए जाना पड़ेगा निकोबार आइलेंस पे निकोबार आइलेंस पे आप देखेगा यहाँ आपको गाला थे बे नजर आएगा यह भारत का सबसे आखरी पॉइंट है इंदरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है और अब यह नियूज में है क्योंकि यहाँ पे भारत का नया मेजर पोर्ट जो है बनाया जा रहा है इसको हम बना रहे है as a transshipment port अब transshipment port क्या होते है इसके भी detail आपको पता होने चाहिए और किस तरह से भारत में potential है transshipment port एक ऐसी चीज है अगर आप notice करेंगे समझेंगे transshipment port को आपको यह समझ में आएगा कि यह एक बड़ा game है और इससे इंडिया सभी जितने भी आसपास इंडिया के बहुत करीब से जाते हैं दुनिया भर के international trade routes इन international trade routes जो है इन international trade routes पे जारे वाले जो ships है बड़े बड upload, unload करें वो सब चीजे जो है transshipment port यही होता है कि आप अपना माल उतारें माल चड़ा है यह सब facilities भारत दे सकता है तो गालत या बे जो एक नया इंडिया का major port है और major port का मतलब होता है जो सीधा central government के अंडर आते हैं आपके वो भी रहते हैं आपके you also have minor ports तो जो minor port होते है व state government के control है major port हम उसी को कहते हैं जो central government के पास आते हैं total भारत में 13 major port आपको देखने को मिलेंगे so बहुत interesting point है कि अब finally जो है यह बहुत बड़ा mega international container transshipment port यानि कि ICTP यह खास चीज़ है जो आपको याद रखनी है गाला थेया बे में great nicobar में and इसको notify किया गया है भारत का 13th major port तो 13th major port का मतलब दो चीज़े हैं पहली बात question आए बही बताओ recently कौन सा port बना है major port तो आपके पांस answer है जी गाला थेया बे ठीक है और interesting इसका पहला जो नाम आप इसके बाद देखेगा तो almost जो हमारा बार्वा major port था भारत का it was named after as the the kamarajar port उसके बाद 13th अब जाके अप major ports है उनकी भी location आपके लिए important हो सकती है तो गला थेया बेको यहाँ पे आप जरूर मार्ग कर लीजेगा देखेए इसकी location map wise कभी कभी हो सकता है यह places in news के लिए important हो जाए ना maybe it's important for places in news तो यह आप जरूर चेक आउट किजेगा और इसी के बिलकुल पास में जो इंदरा point है यह 6 degree 45 minute का जो भारत में होता है लास्ट जो हमारा जो southernmost point है इंडिया का वो इंदरा point है इसी के आज पास आप देखें गाला थेया बे के उपर आपको गाला थेया बे का जो है wildlife national park भी नजर आएगा एक national park भी इस नाम से है यहाँ पे notice करना और वैसे भी आप notice करना कि जो हम हमारे निकोबार islands है great निकोबार आइलेंड वगरा और पूरे overall अन्नमा निकोबार भी वो काफी जादा news में है आजकल because of the latest developmental projects तो वो आपको वैसे भी थोड़ा सा ध्यान में रखना है भारत के मैं major port की अगर बात करूं तो आपके सामने एक list आपको नजर आएगी major ports की जि करनाटका का मैंगलोर पोर्ट कोची पोर्ट केरला का तुथी कोरन तमिल नाडू चन्नाई पोर्ट भी तमिल नाडू का है और एन्नोर एन्नोर भी ये वी one of the latest ही है भारत का जो है one of the latest जो है major port में आता है औरड़ी अन्नमा निकोबार में आप रोटिस करना कि port ब्लेयर प पारादी port उडिसा का और कॉलकाता का वेस्ट बेंगौल का कॉलकाता port तो ये भारत के already major ports है अब इसमें एक नाम आपको और जोड़ना है और वो आप जोड़ेंगे यहाँ पे अब हो गया आपका गाला थिया बे के नाम से ठीक है ना तो ये आप ज़रूर नोटिस करना द उसका state तो कैसे भी पूछें आपको इसके बारे में awareness होनी चाहिए स्पेसिफिकली अगर हम बात करें अपने गाला थिया बे की अगर हम बात करें तो गाला थिया बे की अगर location आप देखिएगा ग्रेट निकोबार आइलेंड पे है अन्नमा निकोबार का पार्ट है ये बा 35% global sea trade अगर निकलेगा उनमें से जितना भी इंडिया में आ जाए वो हमारे लिए add-on advantage होगा ट्रांशिप्मेंट पोर्ट जो होते है इसको बनाया ही major ट्रांशिप्मेंट पोर्ट के लिए गया है क्योंकि specially वो कार्गो जो इंडिया से East Coast पे Myanmar बांगलादेश साइड जाए पोर्ट-led development क्यों कामिया मॉडल होता है देखिए आपके पास international traffic आना शुरू हो जाएगा वो पोर्ट को आप बेटर करोगी करोगे वो पोर्ट के साथ जुड़ने वाली road, railway उनको भी आप बेटर करोगे आस पास आप दुनिया भर के units, processing units, industrial units लगाओगे बहुत सारी jobs भी create होंगी, यह port-led development model काफी successful model है, तो जब-जब कोई major port आता है, major port का development है, उसके आस पास area में भी आपको development देखने को मिलेगा, हलाकि एक situation यहाँ पे concerning है और वो है environmental sensitivity, देखिए overall जो अन्नमार निकोबार आइलेंड है, especially जो great निकोबार आइलेंड है, वो काफी जादा eco sensitive है, और eco sensitive, यह एक बहुत बड़ा सवाल है, development versus environment, तो यहाँ पे देखना होगा कि किस तरह से हम minimize कर सकें, इस region की ecological vulnerability को ध्यार लगते हुए, जितना हो सके, उतना minimum environmental अपने को damage करना है, और maximum development करनी है, यह अपने आप में challenge होगा, हलाकि अगर हम इसके economic impact की बात करें, तो ऐसा माना जा रहा है कि लगबग लगबग 200 से 220 मिलियन डॉलर हर साल हम बचाएंगे, युकि अभी ना इंडिया के पास कोई ऐसा खुद का transshipment port है नहीं, हम दूसरे transshipment ports पे depend करते हैं, तो भारत हर साल 200 से 220 मिलियन डॉलर बचाएगा, तो काफी जादा economic saving होगी, प्लस में, हमेशा इस तरह के transshipment ports जो है, वो एक major development center जो है, create करते हैं, तो आपको थोड़ा बहुत idea लगा होगा, इस तरह के और वीडियो के लिए और हमारे लंबे जो complete courses हैं, उनके लिए आप हमारी mobile app जरूर चेक आउट कीजेगा, download कर सकते हैं from the google play store, ethics और physical geography का course अविलेबल है, हम 1st November से we are starting Indian economy, अगर आप Indian economy भी पढ़ना चाहते हैं, तो आप हमारे इस नए course में enroll कर सकते हैं, हमारी mobile app पे सारे classes अविलेबल हैं, साथ में हमारा जरूर telegram channel join कीजेगा, telegram channel से, आप complete update रहेंगे, जो भी चीज़ शेर करता हूँ, मैं आप telegram पे आपको मिलती रहेंगी, बाकी वीडि अगली वीडियो में, थांक यू सो मच, गद्बेस्ट यू तेक केर, जय हिन, जय भारण